Hi guys, welcome back to my channel. तो हम लोगों ने solvable groups वाला टॉपिक स्टार्ट कर रखा है। उसमें हम लोगों ने पिछले लेक्चर में उसी पे बेस्ड एक थ्योरम की थी और वो थ्योरम थी every sub group of a solvable group is also solvable. ठीक है, तो अगर हमारे पास कोई solvable group गिवन था तो हमें प्रूव करके देना था कि इसका जो सब ग्रुप है वो भी क्या होगा, solvable होगा। ठीक है, तो ये हम लोगों ने अपने पिछले लेक्चर में किया। इससे पिछले लेक्चर में हम लोगों ने solvable group की डेफिनेशन की थी, प्लस उससे रिलेटेड कुछ और डेफिनेशंस की थी। ठीक है, और आज के इस लेक्चर में हम लोग solvable group से रिलेटेड अपनी नेक्स्ट थ्योरम करेंगे। Let G be a solvable group, show that every homomorphic image of a group G is solvable. हमारे पास कोई एक जी solvable group गिवन है, हमें क्या प्रूव करके देना है कि ये जी अपनी जितनी भी इमेजेस बनाएगा वो सारी भी solvable होनी चाहिए। ठीक है, तो इसका प्रूफ देखते हैं। Let G be a solvable group and F G approaching G dash is a mapping. तो हमारे पास गिवन है कि जी क्या है, मेरे पास एक solvable group है। सपोज ये मेरे पास एक ग्रुप है जी, हमने एक और ग्रुप लेट कर लिया दैट इज़ जी डैश। ठीक है, ये क्या है, मैपिंग है एफ, जो कि कहाँ से है, जी के एलिमेंट से लेकर जी डैश के एलिमेंट्स तक, और जी डैश के एलिमेंट्स कुछ इस तरीके से हैं, दैट इज़ एफ जी। ठीक है, ये क्या दिखा रहे हैं, ये इमेज बना रहे हैं जी के एलिमेंट्स की, जिसको हम लोग डिनोट कर रहे हैं एफ जी के साथ, और ये सारी की सारी इमेजेस किस में लाई कर रही हैं, जी डैश में लाई कर रही हैं। ठीक है, और इनके बीच हम लोगों ने एफ मैपिंग करवाई है। ठीक है, तो अब हमें क्या प्रूव करके देना है कि जो एफ जी है वो solvable है। हमें गिवन है कि मेरा जो जी है वो क्या है, solvable है। ठीक है, हम लोगों ने जी के एलिमेंट्स की एक मैपिंग बनाई और इमेज बनाई है जी डैश में, तो अब हमें प्रूव करके देना है कि जो मेरा एफ जी है वो भी क्या है, solvable है। ठीक है, now as G is solvable so it has solvable series given by this, by equation one. तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये solvable group की डेफिनेशन लगा रहे हैं। तो solvable group की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग सबसे पहली चीज़ क्या होनी चाहिए, हमारे पास एक नॉर्मल सीरीज़ एग्जिस्ट करनी चाहिए, और जी हमें गिवन है कि solvable है तो उसके पास नॉर्मल सीरीज़ एग्जिस्ट करेगी जो कि कुछ इस तरीके से होगी, जिसमें जी मेरा ग्रुप है, G naught, G one, G two up to G N, ये सारे क्या है मेरे पास सब ग्रुप है, और लास्ट एलिमेंट मेरा क्या है, आइडेंटिटी एलिमेंट है। इसको हम लोगों ने इक्वेशन नंबर वन लेट किया। अब सेकंड और थर्ड कंडीशन क्या होती है solvable group की, सबसे पहली कि नॉर्मल सब ग्रुप होना चाहिए। हर सक्सीडिंग सब ग्रुप अपने पिछले वाले का क्या होना चाहिए, नॉर्मल सब ग्रुप होना चाहिए। ठीक है, अब लास्ट कंडीशन क्या होती है, क्वोशेंट ग्रुप अबिलियन होने चाहिए। ठीक है, तो जी solvable है तो उसके पास ये तीनों कंडीशंस क्या होंगी, सेटिस्फाई करेंगी।
नाउ हम लोगों ने एक ग्रुप लिया था जी और एक ग्रुप ले रखा था जी डैश, जिसमें हम लोगों ने एफ मैपिंग करवाई है और वो मैपिंग किसके बीच में है, जी के एलिमेंट्स के बीच में है, और रिजल्ट कहाँ पे जा रहा है, जी डैश में जा रहा है, ठीक है, जो कि कुछ इस फॉर्म में है, दैट इज़ एफ जी की फॉर्म में। तो अब जी नॉट की जो इमेज बनी है वो आएगी F G naught, G one की इमेज आएगी F G one, G two की आएगी F G two and so on करके लास्ट एलिमेंट क्या है मेरे पास, जी एन, जी एन की इमेज क्या आएगी, एफ जी एन, ठीक है। इसी तरीके से मैपिंग हो रही है सारे एलिमेंट्स की, और ये क्या आ रही है, इन्हीं एलिमेंट्स की इमेज आ रही है। नाउ कंसीडर द सीरीज। अब हम क्या करेंगे, ये सीरीज कंसीडर कर लेंगे। ये सीरीज किसकी बनी हुई है, ये इमेजेस की, सारी की सारी इमेजेस की बन रखी है। दैट इज़ एफ जी क्या हो गया मेरे पास, ग्रुप हो गया पूरा का पूरा, जिसमें F G one, F G two up to F G N क्या है मेरे पास, सब ग्रुप्स हैं सारे के सारे। लास्ट एलिमेंट क्या है मेरे पास, आइडेंटिटी एलिमेंट होता है, तो जी डैश के लिए हम लोगों ने E dash identity element suppose कर लिया, ठीक है। इस सीरीज़ को हम लोगों ने इक्वेशन नंबर टू मार्क कर लिया। डन। अब हमें क्या प्रूव करके देना है, we shall prove that series two is a solvable series. हमें अब इस सीरीज़ को solvable बनाना है, ठीक है। और solvable प्रूव करने के लिए हमें ये दो कंडीशंस प्रूव करवा के देनी है। सबसे पहली कंडीशन कि जो भी हमारे पास सक्सीडिंग सब ग्रुप होगा वो अपने से पिछले वाले का क्या होना चाहिए, नॉर्मल सब ग्रुप होना चाहिए, ठीक है। और सेकंड कंडीशन कि क्वोशेंट ग्रुप या फिर फैक्टर ग्रुप वो क्या होने चाहिए, अबिलियन होने चाहिए, ठीक है। तो जब हम लोग हम लोगों ने नॉर्मल सब ग्रुप की डेफिनेशन की थी तो उसमें एक चीज़ गिवन थी हमारे पास, ये वाली, कि अगर हमें नॉर्मल सब ग्रुप प्रूफ करके देना है तो हम क्या करेंगे, सब ग्रुप में से एक एलिमेंट ले लेंगे, ग्रुप में से एक एलिमेंट ले लेंगे और ये कंडीशन सेटिस्फाई करवा देंगे, तो मेरे पास ये चीज़ क्या हो जाएगी, नॉर्मल सब ग्रुप होगी। तो हम यही चीज़ करने वाले हैं अब। तो ये मेरे पास सब ग्रुप है और ये मेरे पास ग्रुप हो गया, तो मैं क्या करूँगी, इसमें से एक एलिमेंट लेट कर लूँगी। तो हम लोग क्या करेंगे, एक्स लेट कर लेंगे इसमें से, और ये ग्रुप है तो ग्रुप में से एक एलिमेंट ले लेंगे जिसको मैंने वाई ले लिया, ठीक है। अब एक्स है वो किस में से आ रहा है, F G I plus one में से, और F G I plus one क्या है, जी आई प्लस वन की इमेज है, ठीक है। तो ये कि एक्स है जो वो किस फॉर्म में आएगा, अब ये F G I plus one में बिलोंग कर रहा है तो ये भी किसी एफ की फॉर्म में ही होगा। तो हम लोग क्या कर लेंगे, लेट कर लेंगे कि ए कोई एलिमेंट है जो कि जी आई प्लस वन में है, ठीक है, इसकी इमेज बन रही है जी डैश में एफ ए की फॉर्म में, उस एफ ए को हम लोगों ने एक्स लेट कर लिया। सिमिलरली एफ जी आई है, ये किसकी इमेज होगी, जी आई की इमेज होगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जी आई में से एक एलिमेंट लेट कर लेंगे बी, ठीक है, और जी डैश में ये बी एलिमेंट की इमेज किस फॉर्म में आएगी, एफ बी की फॉर्म में आएगी। इस एफ बी को हम लोगों ने वाई लेट कर लिया। डन।
अब हमें चीज़ गिवन है कि जी मेरे पास solvable group है, तो जाहिर सी बात है वो ये कंडीशन को तो सेटिस्फाई कर ही रहा है, क्योंकि जी solvable group की ये सेकंड कंडीशन होती है कि हमारे पास आ, हर सक्सीडिंग जो सब ग्रुप आ रहा है वो अपने से पिछले वाले का क्या होना चाहिए, नॉर्मल सब ग्रुप होना चाहिए। तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है नॉर्मल सब ग्रुप की। हम लोगों ने एक एलिमेंट लिया ग्रुप में से, एक लिया सब ग्रुप में से, तो ये नॉर्मल सब ग्रुप की ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। अब दोनों साइड पे एफ अप्लाई कर दो, ठीक है। अब इसको ब्रेक कर लो इस तरीके से, मतलब सारे तीनों एलिमेंट्स के साथ इंडिविजुअली एफ लगा दो और ये चीज़ एज इट इज़. इनवर्स है तो हम लोगों ने इनवर्स को बाहर निकाल लिया। अब एफ बी किसके इक्वल रखा हम लोगों ने, वाई के इक्वल रखा है, एफ ए किस एक्स के इक्वल रखा है। तो अब ये दोनों वैल्यू यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो, ठीक है। तो ये चीज़ आ गई मेरे पास, और यही चीज़ तो हमें प्रूव करके देनी थी नॉर्मल सब ग्रुप के लिए। हम लोगों ने क्या किया था, एक सब ग्रुप में से लिया एलिमेंट, एक ग्रुप में से ले लिया, ठीक है। ये चीज़ हम लोगों ने प्रूव करा के दिखा दी। तो ये आगे इसको मैंने क्वेश्चन नंबर थ्री लेट कर लिया। हम हम लोगों ने सबसे पहली कंडीशन तो प्रूव कर ली, अब हमें प्रूव करके देनी है क्वोशेंट ग्रुप्स क्या है, अबिलियन है, ठीक है। Now to show that quotient groups और फैक्टर ग्रुप आर अबिलियन। तो इसके लिए हम नेक्स्ट क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, एक मैपिंग डिफाइन करेंगे और उस मैपिंग को हम लोगों ने फाई लेट किया है और वो मैपिंग है जी आई से लेकर F G I by F G I plus one तक। ये चीज़ क्या है, मेरी क्वोशेंट ग्रुप है, यानी कि हमारे पास जो गिवन ग्रुप जी था उससे लेकर उसकी जितनी भी homomorphic इमेजेस बनी है उसके क्वोशेंट ग्रुप्स तक हम लोगों ने एक मैपिंग दिखाई है और लेट किया है कि जो फाई एक्स है वो किसके इक्वल है, F X F G I plus one के। ये दो चीज़ें हम लोगों ने लेट की हैं, ठीक है। तो मतलब जी आई मेरे पास अब कोई ग्रुप है, ठीक है, एक ग्रुप है इसका, क्वोशेंट ग्रुप्स का एक ग्रुप ले लिया हम लोगों ने। अब जी आई में जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी जो इमेज बन रही है वो कुछ इस फॉर्म में है। अब अगर एक्स कोई एलिमेंट लाई कर रहा है तो उसकी homomorphic इमेज ये आ रही है, that is F X F G I plus one, ठीक है। तो अब हमें चार चीज़ें प्रूव करके देनी है, जिसमें से पहली चीज़ हमें ये है कि जो मेरी फाई मैपिंग है वो वेल डिफाइंड है। तो सबसे पहले हम लोग इसको प्रूव करते हैं। तो इसमें लेट कर लो कि जो एक्स है वो किसके इक्वल है, वाई के इक्वल है, ठीक है। दोनों साइड पे एफ एफ अप्लाई करो और फिर दोनों साइड्स पे हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे F G I plus one के साथ दोनों साइड्स पे। और ये चीज़ फर्दर किसके इक्वल है, इसके इक्वल है। अब ये एक्स का कॉफिशिएंट है तो यहाँ पे एफ एक्स आ जाएगा, और अगर वाई की बात कर रहे हैं तो एक्स की जगह पे क्या आ जाएगा, वाई, तो यहाँ पे आ गया एफ वाई। इट मीन्स हमने स्टार्ट किया था that is x equals to y के साथ, एंड हम लोग कहाँ पे पहुँच गए, phi x equals to phi y. It means हमारा जो फाई है वो क्या है, वेल डिफाइंड है। अब सेकेंड चीज़ हमें ये शो करके देनी है कि जो मेरा फाई है वो वन वन है, तो हम लोग लेट कर लेंगे that is phi x is equals to f y, sorry phi y, okay.
ठीक है, ये चीज़ आ गई। और अब हमें पता है कि जो फाइव एक्स है वो किसके इक्वल लिया है हम लोगों ने, इसके इक्वल लिया है, तो ये चीज़ यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दी। फाइव वाई किसके इक्वल आ जाएगा, इसके इक्वल आ जाएगा। ठीक है, अब दोनों साइड पे ये चीज़ कॉमन थी तो हम लोगों ने कैंसिल कर दी, तो पीछे क्या आ गया, F X equals to F Y, जो कि फर्दर किसके इक्वल आ जाएगा, एक्स इक्वल्स टू वाई के। इट मीन्स जो मेरा फाइव है वो वन वन भी है। थर्ड कंडीशन कि जो मेरा फाइव है वो ऑन टू है, तो हम लोग लेट कर लेंगे ये condition, that is F X F G I plus one, ये किस में कंटेंड है, इस कोशेंट ग्रुप में कंटेंड है। फर्दर ये चीज़ किसके इक्वल है, फाइव एक्स के इक्वल लेके चले हम लोग, तो मतलब फाइव एक्स किसको बिलोंग कर रहा है, कोशेंट ग्रुप को बिलोंग कर रहा है। ठीक है, तो ये क्या इंप्लाई करता है कि जो मेरा एक्स एलिमेंट है वो किसको बिलोंग कर रहा है, जी आई को बिलोंग कर रहा है। इट मीन्स मेरे पास थर्ड कंडीशन ऑन टू वाली भी प्रूव हो गई। अब फोर्थ कंडीशन में हमें ये दिखाना है कि जो मेरा फाई है वो homomorphic है। ठीक है, हम लोगों ने लेट की हुई है कंडीशन फाई एक्स के लिए, हम क्या करेंगे, एक्स को रिप्लेस कर देंगे एक्स वाई से, तो मेरे पास ये चीज़ आ जाएगी, that is phi X Y किसके इक्वल आ जाएगा, F X Y F G I plus one के। अब एफ को ब्रेक कर दो इंडिविजुअली दोनों साइड्स पे, ठीक है, ब्रेक कर दिया। ये चीज़ मिसिंग थी मेरे यहाँ पे तो मैंने इसको यहाँ पे ऐड किया दो चीज़ों को। ठीक है, तो मैंने ब्रेक कर दिया। अब क्या करो, इसको F X F G I plus one को अलग रख दो, F Y F G I plus one को अलग रख दो। ये चीज़ क्या है मेरी homomorphic image है। ठीक है, तो मैं इसको दो बार यहाँ पे इस तरीके से ब्रेक किया। अब ये चीज़ किसके इक्वल थी, फाइव एक्स के इक्वल थी, और ये चीज़ किसके इक्वल आ गई, फाइव वाई के इक्वल आ गई। It means phi X Y किसके इक्वल आ गया, फाइव एक्स फाइव वाई के, तो इट मीन्स मेरी फोर्थ कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई। Now next, now by fundamental theorem of homomorphism, अब हम क्या करेंगे, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ होमोमॉर्फिज्म का रिजल्ट यूज़ करेंगे। ये एज इट इज़ रिजल्ट आपको लर्न करना पड़ेगा। इसको हम लोगों ने इक्वेशन नंबर फोर मार्क कर लिया, ठीक है। ये है क्या, that is G I divided by kernel phi. ठीक है, किसके आइसोमॉर्फिज्म, किसके आइसोमॉर्फिक होना चाहिए, कोशेंट ग्रुप के आइसोमॉर्फिक होना चाहिए सारे के सारे। ठीक है, तो अगर अब सपोज मेरी ये चीज़ किसके, इसके इक्वल आ जाए, that is G I by G I by G I plus one के, और ये चीज़ हमें गिवन है कि ये अबिलियन है। कैसे, हमें क्वेश्चन में गिवन है कि जो मेरे जी है वो एक solvable group है, और solvable group के जितने भी कोशेंट ग्रुप्स होंगे वो सारे क्या है, हमारे पास अबिलियन होते हैं। तो ये क्या है, जी के कोशेंट ग्रुप्स है, तो ये तो सारे अबिलियन ही होंगे। अगर ये चीज़ इसके इक्वल आ जाए तो ये भी चीज़ अबिलियन हो जाएगी मेरी। ठीक है, और अगर ये अबिलियन हो गई, ये चीज़ किसके आइसोमॉर्फिक है, इसके आइसोमॉर्फिक है, तो ये भी मेरे पास क्या हो जाएगी, फर्दर अबिलियन हो जाएगी। तो मतलब अगर हम लोग ये अप्रोच यूज़ करते हैं तो मेरे पास जो सेकंड कंडीशन है एफ जी आई के लिए वो भी सेटिस्फाई हो जाएगी कि इसके भी सारे क्वोशेंट ग्रुप्स क्या होंगे, अबिलियन होंगे। हमें सेकंड कंडीशन में यही प्रूव करके देना है। तो अब इस चीज़ को प्रूव करने के लिए हमें प्रूव करने की ज़रूरत है जो मेरे पास कर्नल एफ है वो किसके इक्वल है, जी आई प्लस वन के इक्वल है। ठीक है, तो जब हम अब इसको प्रूव करने के लिए हम लोग क्या अप्रोच यूज़ करेंगे, हम एक एलिमेंट ले लेंगे जो कि कर्नल में से बिलोंग करेगा और उसको हम लोग कंटेन करवा देंगे जी आई प्लस वन में।
ठीक है, तो इससे क्या होगा कि जो मेरा कर्नल फाई है वो किस में कंटेन हो जाएगा, जी आई प्लस वन में से। और सेकंड हम लोग क्या करेंगे, फिर एक एलिमेंट लेंगे जी आई प्लस वन में से और उसको कंटेन करवा देंगे कर्नल फाई में से। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे पास उन दोनों केसेस को हम लोग यूज़ करेंगे जिससे हमारे पास आ जाएगा कि कर्नल फाई किसके इक्वल है, जी आई प्लस वन के। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग एक एक्स एलिमेंट लेट कर रहे हैं जो कि बिलोंग कर रहा है कर्नल फाई में से। ठीक है, तो जो फाई एक्स है मेरा वो कि, वो किसके इक्वल आ गया, आइडेंटिटी एलिमेंट ऑफ जो फाई फाई एक्स है मेरे पास वो क्या है, वो आइडेंटिटी एलिमेंट हम लोग लेके चल रहे हैं, दैट इज़ किसका, F G I by F G I plus one का आइडेंटिटी एलिमेंट है। ठीक है, फर्दर फाई एक्स हम लोगों ने क्या लेट किया था, that is F X F G I plus one. ठीक है, जो किसके इक्वल आ गया, F G I plus one के। ठीक है, अब नेक्स्ट इससे हमें क्या पता चल रहा है, ये जो चीज़ है वो किसके इक्वल है, F G I plus one के इक्वल है। इट मीन्स जो मेरा एफ एक्स है वो किसको बिलोंग कर रहा है, F G I plus one को बिलोंग कर रहा है। तो इससे क्या पता चल रहा है कि जो एक्स है वो किसमें से बिलोंग कर रहा है, जी आई प्लस वन में। और एक्स हम लोगों ने क्या लेट किया है, कर्नल फाई लेट किया हुआ है हमने यहाँ में से, मतलब सॉरी कि एक्स है वो कर्नल फाई को बिलोंग कर रहा है। तो इट मीन्स जो मेरा कर्नल फाई है वो किसको बिलोंग कर गया, जी आई प्लस वन को। इसको हम लोग मार्क कर लेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव। और इसी सेम वे में से हम लोग एक एलिमेंट लेंगे जो कि जी आई प्लस वन में से होगा और उसको हम लोग कंटेन करवा देंगे कर्नल फाई में से। ठीक है, तो इसको हम लोगों ने क्वेश्चन मार्क कर ली सिक्स। अब फाइव और सिक्स से हमें क्या रिजल्ट ऑब्टेन हो गया, दैट इज कर्नल फाई वो किसके इक्वल है, जी आई प्लस वन के इक्वल आ गया मेरे पास, और हमें यही प्रूफ करके देना था। ठीक है, तो अब इसका क्या मतलब हो गया कि जी आई मेरे पास ये चीज़ गिवन थी, that is G I by kernel phi, और कर्नल फाई हम लोगों ने प्रूव कर दिया किसके इक्वल है, जी आई प्लस वन के। तो अब इसकी जगह पे हम लोग जी आई प्लस वन भी लिख देंगे। ठीक है, तो ये चीज़ किसके इक्वल आ गई, इसके इक्वल आ गई। और हमें क्वेश्चन में ही ये चीज़ गिवन है कि जी मेरे पास solvable group है, इट मीन्स उसके जितने भी फैक्टर ग्रुप्स या फिर क्वोशेंट ग्रुप होंगे वो सारे क्या होंगे, अबिलियन होंगे। तो ये चीज़ हम लोगों ने प्रूव कर दी कि इसके इक्वल है, और ये चीज़ हमें गिवन है कि क्या है, अबिलियन है। ठीक है, और अगर ये चीज़ अबिलियन है और ये चीज़ किसके आइसोमॉर्फिक है, इसके आइसोमॉर्फिक है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि ये सारे भी क्या हो जाएंगे, अबिलियन हो जाएंगे। ये चीज़ अबिलियन है, फर्दर ये चीज़ किसके आइसोमॉर्फिक है, इसके आइसोमॉर्फिक है। तो अगर ये चीज़ अबिलियन है तो ये चीज़ भी तो अबिलियन हो जाएगी। तो इट मीन्स हम लोगों ने दोनों कंडीशन सेटिस्फाई करवा दी। ठीक है, सीरीज़ टू के लिए हम लोगों ने इसी को प्रूफ करके देना था। ये मेरे पास नॉर्मल सीरीज़ थी, हमने प्रूफ करके देना था ये दो कंडीशन इसके लिए। तो ये कंडीशन हम लोगों ने सबसे पहले सेटिस्फाई करवाई। सेकंड अब हम लोगों ने ये वाली कंडीशन भी प्रूफ करवा दी। तो अब solvable group की तीनों कंडीशंस प्रूव हो चुकी हैं, नॉर्मल सीरीज़ भी हो चुकी है हमारे पास, ये दो चीज़ें भी हो चुकी हैं। ठीक है, इट मीन्स अब हम मेरे पास जितने भी homomorphic इमेजेस आई थी मेरे पास जी के एलिमेंट्स की, अब वो सारी की सारी भी क्या है मेरे पास solvable है, और हमें क्वेश्चन में यही प्रूफ करके देना था। ठीक है, तो हमारा रिजल्ट हो गया है प्रूफ अब।